जनवरी के दौरान अमेरिका में खुदरा महंगाई अनुमान से ज़्यादा दर्ज की गई है। हालांकि दिसंबर की तुलना में महंगाई में हल्की गिरावट आई है। जनवरी में महंगाई अमेरिका में 6.4 फीसद दर्ज की गई, जबकि बाजार को अनुमान ये था कि ये 6.2 फीसद के आसपास रहेगी। दिसंबर के दौरान अमेरिका में महंगाई साढ़े छः फीसद थी। महंगाई अनुमान से ज़्यादा रहने का असर आने वाले दिनों में सेंट्रल बैंक की फेडरल रिजर्व की नीतियों पर पड़ सकता है। भारत में क्या हुआ? भारत में सरकारी बॉन्ड की यील्ड भी बढ़ने लगी। रिटेल महंगाई बढ़ने से सरकारी बॉन्ड की यील्ड में भी तेजी देखी गई। उसकी वजह से आशंका अब यह है कि भारतीय रिजर्व बैंक भी पॉलिसी दरों में बढ़ोतरी कर सकता है। पहले बात अमेरिका की। सर, अमेरिका में महंगाई बढ़ने की क्या वजह रही?
लगभग वैसा ही हुआ जैसा हमने भारत में देखा कि महंगाई को, ये बात रिजर्व फेडरल रिजर्व के गवर्नर भी कहते रहे रहे हैं कि महंगाई को पर पर किसी तरीके की लापरवाही या कंप्रोमाइज़ भारी पड़ती है। अमेरिका में जब इस बात की घोषणा होने लगी थी कि अब ब्याज दरों में बढ़ोतरी का दौर रुक गया है और अब कटौती शुरू होगी, उस समय महंगाई वापस लौट आई। महंगाई वापस कहाँ से लौटी? महंगाई लौटी जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो बताता है कि अक्रॉस द बोर्ड खाने की कीमतें, एनर्जी की कीमतें और मकान के किराए, शेल्टर जो कि वहाँ मकान की कीमत कीमतें हैं, उनमें बढ़ोतरी हुई। और उसके साथ एक जो सुपर कोर सर्विसेज इन्फ्लेशन है अमेरिका में, उसमें बढ़ोतरी दिखाई दी है। सेवाओं में जो सर्विसेज की इन्फ्लेशन है उसमें बढ़, में बढ़ोतरी दिखाई दी। और इसने फिर वो सारी गणित, सारी इबादत पूरी दुनिया के बाज़ारों के लिए बदल दी। पूरी दुनिया के बाज़ारों में इसका असर दिखाई दिया। अमेरिका में महंगाई की वापसी का मतलब है कि फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में एक और तीखी और बड़ी बढ़ोतरी कर सकता है, क्योंकि महंगाई में गिरावट के बाद उसकी वापसी ये साबित करती है शुभम कि महंगाई को मजबूत करने वाले कारकों पर पिछली कटौती में बढ़ोतरी का कोई असर नहीं हुआ है। जो महंगाई को मजबूत करने वाले फैक्टर्स थे इन्फ्लेशन को, वो लगातार ताकतवर बने हुए हैं। इसलिए अब दो तरीके की संभावना है कि फेडरल रिजर्व धीमे धीमे गति से बढ़ोतरी करेगा या अचानक फिर एक बार तेज बढ़ोतरी करके महंगाई को रोकने की कोशिश करेगा। ये दो तरीके की संभावना इन विकल्पों के बीच फेडरल रिजर्व क्या करेगा, बाजार उस हिसाब से रिएक्ट करेगा। लेकिन इस बढ़ोतरी के साथ हमने डॉलर इंडेक्स में मजबूती देखी, भारतीय रुपए में गिरावट देखी, खिसकते खिसकते रुपया तिरासी के आसपास पहुंच गया और पूरी दुनिया के बाजारों में वापस नए सिरे से गिनती, उल्टी गिनती शुरू हो गई कि ब्याज दरों में कमी का दौर या ब्याज दरों में, में, में बढ़ोतरी रुकने का दौर अभी नहीं आया है, ये थोड़े समय तक आगे चलेगा। भारत में तो महंगाई के आंकड़े कल आए थे जो चौंकाने वाले थे और उन आंकड़ों के बाद भारतीय रिजर्व बैंक पर अभी दबाव होगा कि वो ब्याज दरों में बढ़ोतरी करे। बॉन्ड यील्ड या बॉन्ड मार्केट उसका इशारा सामने कर ही रहा है।
कर ही रहा है।